नमस्कार दोस्तों मैं MS गुजर प्रति क्लासेज के YouTube चैनल पर एक बार फिर से आपका हर्तिक स्वागत करता हूं अभिनजन करता हूं जैसा ही दोस्तों विदित है कि हमने पिछले काफी दिनों से रास्तान जीके की जो क्लासे हैं वो लगातार चला रखी है और इस रास्तान का जो भूति विवाग है उनका विवाजन किया मुखि रूप से चार भागों में सबसे पहले प्रस्मी रिखिस्तान पिर अरावली प्रवत्माला उसके बाद मुझे मैदान और अंत में दक्षनी पूरी पर्थारी-प्रदेश्त और पिछे क्लास में प्स्मी रिखिस्ता तो आप जुड़े नहीं लगाता देखें अरावली प्रत्मालेग हम जर्जाब करें अरावली विश्वे की भारतो रास्तान की नहीं दोस्तों विश्वे की सबसे प्राचिन सबसे प्राचिन वलित्व प्रवत्माला है अरावली जो है वो विश्वे की प्राचिन वलित्व प्रत्माला है ठीक है नमीन पूछले की वे प्राचिन तो अच्छी बात है अलावली है पर नमीन पूछे तो इमाले बता देना ठीक है दोस्तों प्राचिन पूछे तो इमाले पूछे तो अरावली चीक है इस सीर्व का अपच्छी तरीके से समझ लेना है इसमें गुमाव है उपर नीचे पर उपर नीचे तो लगातार वल्ले उन्हें करने से वलित्व का गया है ठीक है वैसे अब दिरे दिरे यह आप सिष्ट में अरवली प्रवत्माला नहीं कौन सी है हमाले तो प्री केम्ब्रीन यूग इसका उत्पधी काल है वो प्री केम्ब्रीन यूग से माना गया है में इसकी उत्पती हुई यह कारण है कि विश्व की सबसे प्राचीन वलिद प्रवत्माला है जो धिरे-धिरे अवसिष्ट में तफदिल हो रही है बदल रही है और नवी प्रवत्माला कुंसी है हिमाले है दोस्तों ठीक है दियान रखना साथियो अरावली जो प्रवत्माल बिल्कुल हमें इजिवे में समझना है प्राचीट वोर्णा लिंड का अउसेश है पहड़ी छिंत्र पुरा का पूरा जैसे रावली और दक्षिन पुनी पफारिप्रवत्रविह से और घृट्ट है पर रहेगिस्तान और रहेंस्तान इस्ति खरेपानी की जिले हैं वो सार है नो सो तीस मिटर इस सीज का विशेष द्याकरा दोस्तों यह जब से पहले आम अलोली प्रत्माला के विश्तार पर तर्चा करेंगे PenATIONS विश्तार सक रखाएं देखें इनद foreign तो इस्विए ऊपने गजनन आ हिए इंद्धक्षिन कि यह वा सट है और यह पूरव है और यह लोगर नीदून पूर्व जयक है yolा favour ऑने को विस्तार पर जड़ा है रावली पृष्म्हाला जो है उसका विस्तार राव्क्सिन पूरौ उससा जगह है बोज्टर पूरा उत्टर रहा है है राया सीना दृल्ली तक कि समझना दर्शन बसिंग में पालंपूर गुजरात से उत्तर पूराओं में राइसीना दिल्ली तक फैली हुई है कौन सी प्रत्माला अरावनी प्रत्माला दोस्तों समझ लेना और यह एक चीज में आपको और बदा देता हूं गुजरात से शुरूई दिल्ली तक गई कौ सी अर्यदा दिल्ली चार श्टेक फैली हुई है अरॉली प्रत्माला जा पालानपूर गुजरात से राहिसीना दिल्ली तक है दोस्तों में आंतंपा बात हैं समझे पाडियां और यह राष्ट्रवती भवन मना हुआ है और राष्ट्रवती भवन समझना दोस्तों भारत की सबसे बड़ी सबसे बड़ी आवास्य इमारत है भारत की सबसे बड़ी आवास्य इमारत है राष्ट्रवती भवन का वना है राहस्टेन पाडियां दिली राहस्थान की सबसे बड़ी आवास्य इमारत साथ्यों यह रही तो ऐसल हो एप ऑंपे। है? हुझ है तो आपको कन फ्यूंज नहीं होना है, अगर भारत की सबसे बड़ी आवास हिमारत पूछे, तो राश्कती बहुंठ डिल्ली में और राजस्तान की सबसे बड़ी आवास इमारत पुछें तो मुंबे ध्वन पेले जोद्पूर में है दोस्तों ठीक है तो अभी अपनी विस्तार की बात कर रहें विस्तार कहां कहां है गुजरात राजस्तान हर्याना और दिल्ली शुरूआत कहां से होती है पालन्पुर गुजरात से और उत्रमें राइसीन तक है इसमारे तक है कि करते हिंदा करते हैं उसाध वार्षी कंवर्स साथ तो अरावली परदमाला की वार्षी कंवर्स करते हैं 50 से 80 से में पूरी बात पारश का बार्ष यह का बारत में का क्यु जानकार है वह हम जुटा रहे हैं हम एक बार अभी त़ विस्तार के बार क्या है कि कहां है तक है आभ लुग से राजस्तान डारी गहां तक है बहुत मेतर पूराव पस्चिंग उत्तर पूराव डॉक्षिंग ऑप पस्चिंग उत्तर्पूराव राजस्तान की बात कर रहे हैं तो राजस्तान का ये जिला है सिरोही, ठीक है दोस्तों खेरड ब्रमा जगह है ये, दक्षन पस्षी में सिरोही जिले से और उत्तरपूरव में, यही रहेगी सेम इस्ततीज की, उत्तरपूरव में जुन्जनु जिला और खेरड़ी पैसे, ठीक है दोस्तों आप समझो विस्तार है वो दक्षन पस्षी में सिरोही जिले से उत्तरपूरों में जुन्जनु जिले की खेटड़ी तैसिल तक है, दोस्तों फिर उसके बाद में आगे नार्मूर हर्याना सुरू हो जाता तो हर्याना अरवाद में दिली, ठीक है इदर सिरोही से पहले गुजराच श वह 550 पचास एक ठीक है और अरावल्य प्रत्माला और राजस्टान पर एक अब रावल्य प्रत्माला फेली है उसमें एक परसंद बढ़ते हैं सबसे कम विस्तार सरवादिक विस्तार कि यह है और यूनताम विस्तार है अजमिय में अरावलि प्रत्माला राजस्तान के जिन जिलों में फेली है पॉड़िष्टा में और नोंदो से ये सअव अचेरो के नहीं बिस प्रतिसत हो गए और अकेला राखी प्रतिसत में सबसे पहले हम अरावली प्रत्माला के बारे में इसकी उंची चोटियों के बारे में चर्चा करें तो जो इसकी उंची चोटी है कर्मानु साथ सबसे पहले गुरु सिखर दोस्तों गुरु सिखर अरावली प्रत्माला की सबसे उंची चोटी है जिसका संबन सिरोगी से है ठीक है और इसकी उंचाई है 1722 मिटर है 1722 मिटर है उंचाई सिरोई में है नाम गुरु सिखर है और कुछ किताबों में और कुछ लोग इसे 1727 मानते हैं एसा नहीं है दोस्तों कि पांस मिटर उंचा वहां दत्ता त्रेल इसी का एक मंदिर है प्रंतु वो भुगोल की जो गतिविदिया होती उनमें नहीं किना जाता है तो सही उंचाई इतने संतों का सिखर का संतों का सिखर संतों का सिखर या गुरु सिखर 1722 मिटर सिरोही में है अरावनी प्रतमाला की सबसे उंची चोपी है ठीक है साथियो अगला नंबर दो सेर सेर्विस शिरोही में है तो चाहिए 15172 मिटर यह रावनी प्रतमाला की दूसरी सबसे उंची चोटी है करमानुसा राजें दोस्तों तीसरी देलवाडा देलवाडा जो है दोस्तों वो शिरोही में है और इसकी उंचाई है 1420 मिटर ठीक है तो देलवाडा तीसरे नंबर की हो गई 1420 मिटर है सिरोही में है तीन हो गई गुरुशिकर सेर देलवाडा नंबर च्यार जरगा जरगा उद्यपूर में है जरगा जो चोटी है वो उद्यपूर में है और इसकी उंचाई है वो है दोस्तों 1432 पिटर 1422 और अंतिम नंबर पांच गुरुशिकर सेर देलवाडा जरगा और अंतिम अचलगड और अचलगड भी कहा है सिरोही में है ठीक है अचलगड सिरोही में है और इसकी उचाई है तेरा सो असी ठीक है साथियों दुबारा से एक बार चर्चा कर लेते हैं कंफ्यूज बिल्कुल नहीं हो रहा है सबसे उची गुरुशिकर सिरोही में 1722 उपनाम या तोड़ने का अठा क्या संतों का सिकर सेर शिरोही 15 सक्याण में देलवाडा सिरोही 1442 जरगा उदेपूर 1432 और थिए उत्रिया रावली की सबसे उची चोटी पुछे तो शिकर जुनुन की तरफ होगी तो वह है रगुनात्गड का है सिकर ठीक है कन्फुज नहीं होना पहले उतार हूं फिर पुछेंगे मद्यया रावली की सबसे उची चोटी तो मत्यारावली की सबसे उंची चोटी ताराग āजमिर और दक्षनरावली गुरू सिखर शिञा है तो अगर अलग अलग पूछें दक्षन मत्य उत्तर तो भी आपको दोस्म नहीं होना है तो दौस्तों यह थी अरावली परत्माला की उंची चोटिया अब हम आगे जी तर्चा करें इससे रिलेटेड बहुत सारी चार्ब करी है जो अरावनी प्रत्माला के बारे में है सारी जानकारी आज हम जुटारी वाले हैं दोस्तों तो आप तो लगातार जुड़े रहें और यहां से जो आपको सेवा उपलफ्त करवाई जारी है उनका जमकर लाव उठाएं उनका लुट उठाएं घर में रहें कोरोना को मार देते रहें दोस्तों अब आगे हम रावनी प्रत्माला के बारे में चल्चा करें तो अरावनी तो प्रत्माला है इसमें हम दक्षण पस्सिंग से और अगर उत्तर पूरव की और जाते हैं सम्द्रे तर दक्षण पूरव पस्यम से उत्तर पूरव की और जाते हैं तो इसके आकार विस्तार और उंचाय में क्यों होती है क्यों है ठीक है दोस्तों परमालो अपन उत्तर पूरव से और दक्षण पस्यम की और आते हैं वापस आते हैं दिली से गुजराद की और तो इसका आकार विस्तार और उंचाय में क्यों होती है बात भी मिल्कुल सही है क्योंकि हमने अभी ज़स्त टूंची चोटिंग बारे में चर्चा किये तो सरवास्टी कुछ चोटी है सिरोई म और उसके निगट पुरसी उदेपुर में और अरावली का सराथी विस्तार भी उदेपुर जिले में है तो जो जो हम उत्तरपुरं के और जाएंगे तो कमी होगी और उत्तरपुरं से जक्षर के और आएंगे तो उसमें वर्दी होगी कि येुसरा डोस्तो अगली बात हम करते हैं जो और उन्य पृत बार नहां है किसमें जो राश्मन जिला वहां पाडियों के ओब्ड दोन हैं हर जने त्विवर ऐ ए उब डाल है पाडियों के उन्हें बागर कहा जाता कहां रास्मन्जिले में कि दोस्तों अब हम थोड़ा सा आगे बात करें कि अरावली पृत्वाला है इसमें उद्धेपुर्ण और उद्धेपुर्ण के आसपास का छेत्र पहाडियों से गिरा तस्त्री नुमा है जिसे गिरुवा कारदा जिसे गिरुवा पृत्वा प्रदेश के नाम से जना जाता है ठीक है दोस्तों अरावली पृत्व मौला में रागा रास्मन्द में है और जरगा जरगा उद्धेपुर में है दोनों के मद्दे का पहाडी छेत्र देशन हरु कैलाता है बहुत महित अपरुण है रागा और जरगा गे मद्दे का पहाडी छेत्र क्या कैलाता है दोस्तों देशन हरु कैलाता है और अरावली पृत्माला में तो दर्रे पाए जाते हैं उन्हें नाल कहा जाता है और ओनी प्रत्माला में पाएस जाने वंदे क्या कहते नाल प्रंदू पूछा दे नाली तो गंगानेगर और अंवालगड जीद्स में घंगर्णाबी का पुरवाद्षितर नाली कहलाता है थीक है अब कुछ मुख्य दर्रे है अरौवि प्रत्माला में जिनके बारे में चर्चा कर लेते हैं कौन-कौन दड़ी ची नाल, हाती गुड़ा, सोंदेव, सुक्पुरिया, पवेरिया और कामली घाट धर्रा। समझे दोस्तों ये कुछ मुख्य दर्रे हैं, दर्रे क्या है, अराविक रतमला में पाई जानी वाली दर्रों पहा जाता है, सबसे पहले बर जर्रा, यह है व्यावर और पाली दोनों में, देशारी की नाल का समद्ध पाली से है, आप समझे लाओ, केवडा की नाल, साधडरी पाली की नाल हाती गुडा सोंदेव ये सारे के सारे दर्रे हैं ये उद्धेपुर में हैं तो कन्फूर्य की कता या अवस्था नहीं है सुपुरिया पवेजिया दोनों का समंद्ध भ्यावर से हैं और अजमेर में ठीक है और कामली घाट जो दर्रा है ये पाली और रास्मत मैं हो कामली घाट दर्रे का समंद्ध पाली और रास्मत दोनों से है सुपुरिया पवेजिया ब्यावर अजमेर ढंदयव हाती गुडा साथभी की नाल प्रग में के ंब हाए हाती नाल ये सारे उद्धेपुर में है दोस्तान के बो चींडान के और जिंड में सब्सक्कारी है । यह गुमरर कि दूस्तान ज ultimate ऑफmons चीज़ाना के बारिस है औरビख्यों साव्विक दोस्तक्ति बाकि से एक अबकरें और आयों है वी सामबब झीब करें एक प्रसिंग से घुज़ते हैं जाins ऐं अब्रक्यक्य चैसे फीलती टिदिक अबला में sketch are नहीं। और आभली प्रतवाला में कुन खनीज कितने प्रकार की प्रकार की प्रकार की प्रकार के जारी जाए और ये काम कर रहे है जापान के परी जापान की OECF कंपनी के द्वारे काम किया दा रहा है क्या अरावनी प्रत्माला प्रत्माला है इसके पश्चिम में तो राजस्तान के बारा जिले ठीक है और पूराव में राजस्तान के 21 जिले ठीक होगे 33 अप्रत्माला महान जल्व वाजस्ता कारी करती है इसको भी समझना है कि महान जल्व वाजब कारी कैसे करती है देखें एक बात है ठीव सतार विभात के संदर दे लो ये समया कि इस सांट दालती बर एक वह लिधि ही तो दोस्तों और इस साइड इसके इस तरफ पूरों की तरफ जितनी नदियां वेती हैं वह अपना जल्डावतियां बंगाल की खाड़ी के तो अरावली जो प्रूत माला है वह महान जल्वी आजिका कारी करती क्योंकि इसके पस्य में बैने वाली अधिकांस नदियां पूने जल राजस्तान के मानसुं के समान आंत्र होने के कारण से पंश्मी राजस्तान में कम वय अरु applies मियम विद्र सांग को कि केसे खेक कम और यहयमि एक बार समझे लों डाइगराम मगाते ही Spanish yours कि reproduce थिश् Liqui यह व्यक्ति कंपर माला है पस्ति में सब्सक्री आरग्सागर साखा है यह सबसे पहले मालाबार केरल पर बारिश होती है केरल फिर करनाट गोवा माराश्टर गुजरात और राजस्तान में आगे अपना नीचे बांसवाड़ा बांसवाड़ा उद्यपुर में बारिश की और थोड़ा सागी जाती इसका सामना कि इससे और आवली से यह रहिया रावल परकम बारिसी इसमें तो अच्छी बारिशा यह सुखा रहे जाता है सुखा फिका दोस्तों पश्मीर एगिस्तानी नहीं पश्मीर राजस्तान के अलावा पंजाब पंजाब के बाद में कुछ पार्ट हर्याना का और जम्मुकस्मीर पंजाब भी बरश्टी छाय प्रोदेश के अंद्रगत आते हैं उतिक कहा दा सकता है कि अरावनी प्रत माला रजस्तान के मान्सुन के समानांतर होने के यह बटा है मैं आसा करता हूं कि आपको एक क्लास पसंद आएगी तो आप इसे ज्यादा से ज्यादा सेर करें कमेंट्स करें और आराम से घर में रहे करके कोरोना को मात दे करके और प्रक्तिक लासेज के यूटूब चैनल से जुड़े रहें धन्यवाद